तो आज हम जानेंगे कि आप car for sale simulator दो हज़ार तेईस को अपने पीसी या फिर लैपटॉप में कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं, और साथ ही साथ हम ये भी देखेंगे जो फ्री पीसी गेम्स होते हैं उन्हें आप अपने पीसी या फिर लैपटॉप में कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं। तो मैं आपको दोनों तरह के गेम्स के बारे में बताऊंगा। मैं उन गेम्स के बारे में बताऊंगा जो गेम्स ऑलरेडी फ्री होते हैं, जिन्हें आप फ्री में इंस्टॉल करके खेल सकते हैं, और साथ ही साथ मैं आपको पेड गेम्स के बारे में भी बताऊंगा कि आप पेड गेम्स को फ्री में कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं। लेकिन सबसे पहले हम देखेंगे कि आप car for sale simulator दो हज़ार तेईस को कैसे इंस्टॉल कर सकते हो। तो इसके लिए आपको स्टीम की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है। ये वेबसाइट हमें ओरिजिनल गेम्स प्रोवाइड करती है जो कि ऑफिशियल गेम्स होते हैं। तो ये वेबसाइट एक ओरिजिनल वेबसाइट है, आपको इस पर आ जाना है एंड यहाँ पर आपको इंस्टॉल स्टीम इस पर क्लिक करना है और आपको स्टीम को इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद में आपको स्टीम को ओपन करना है एंड then आपको यहाँ पर क्रिएट अ फ्री अकाउंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है एंड आपको साइन अप करके अपने अकाउंट को क्रिएट कर लेना है। इसके बाद आपको यूजर नेम और पासवर्ड से लॉगिन करना है, जो भी आपने अकाउंट क्रिएट करते वक्त रखा होगा। इसके बाद आप जैसे ही लॉगिन करेंगे तो आपको वेबसाइट जैसा ही इंटरफेस दिखेगा, कुछ चीजें अलग हो सकती हैं। तो आपको यहाँ सर्च बार में आना है एंड टाइप करना है car for sale simulator दो हज़ार तेईस एंड ये यहाँ पर अवेलेबल है, आप इसे यहाँ से इंस्टॉल कर सकते हैं। अच्छा, अब बात कर लेते हैं कि जो गेम्स ऑलरेडी फ्री होते हैं उन्हें आप कैसे इंस्टॉल कर सकते हो, और फिर देखेंगे कि जो पेड गेम्स होते हैं उन्हें आप कैसे इंस्टॉल कर सकते हो। तो फ्री वाले गेम्स इंस्टॉल करने के लिए आपको यहाँ कैटेगरीज पर क्लिक करना है, then free to play पर क्लिक करना है। अब यहाँ आपको वो गेम्स देखने के लिए मिलेंगे जो कि फ्री हैं एंड आप इन्हें फ्री में इंस्टॉल करके खेल सकते हो। एंड सर्च बार में आप सर्च करके भी देख सकते हो कि जो गेम आपको इंस्टॉल करना है वो फ्री है या पेड। तो फाइनली बात करते हैं कि जो गेम्स पेड होते हैं उन्हें आप कैसे इंस्टॉल कर सकते हो। तो इसके लिए आपको एपिक गेम्स की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है एंड यहाँ आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है एंड यहाँ आपको फ्री गेम्स ऐसा कुछ शो होगा एंड आपको व्यू मोड पर क्लिक करना है। और अब आपको यहाँ अगेन वो गेम्स तो देखने के लिए मिलेंगे ही जो कि फ्री हैं, और साथ ही साथ आपको कुछ पेड गेम्स भी देखने के लिए मिलेंगे जो कि इस टाइम फ्री हैं। अगर आप इन गेम्स को इस टाइम पर इंस्टॉल करते हो तो ये आपको फ्री में मिल जाएंगे। और यहाँ आपको पेड गेम्स फ्री में इसलिए मिलते हैं क्योंकि एपिक गेम्स की ऑफिशियल वेबसाइट पर ऑफर्स आते रहते हैं, बट वो जो पेड गेम्स होंगे वो यही डिसाइड करेंगे कि इन्हें कौन से पेड गेम्स को फ्री में प्रोवाइड करना है और कितने टाइम के लिए करना है। तो इस तरह से आप पेड गेम्स को भी फ्री में इंस्टॉल कर सकते हो। और हाँ, एपिक गेम्स भी एक ओरिजिनल वेबसाइट ही है गेम्स इंस्टॉल करने के लिए। बाकी जो गेम्स नॉर्मली फ्री होते हैं वो फ्री होते हैं एंड जो पेड होते हैं वो पेड ही होते हैं, बट ऑफर्स की वजह से आपको कुछ पेड गेम्स भी फ्री में इंस्टॉल करने के लिए मिल जाते हैं। और हाँ, कई बार ऐसा भी होता है कि जब कुछ गेम्स स्टार्टिंग में आते हैं तो वो पेड होते हैं, लेकिन आगे चलकर वो फ्री हो जाते हैं। तो इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं इससे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।